Hello YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Anamika lifestyle blog में। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। और ये ब्लॉग है मेरे ससुराल का। मैंने पिछले ब्लॉग में आप सबके साथ शेयर किया था जिस दिन मैं आई थी ससुराल उस दिन का, और ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग का है, यानी कि बुधवार का ये ब्लॉग है। तो सबसे सुबह सुबह ना उठ करके मैंने मतलब झाड़ू वगैरह कर लिया है। रात में ही बर्तन ये सब धुल जाता है हमारे यहाँ। तो मम्मी आई हुई थी इधर में तोड़ने के लिए भिंडी, खीरा और और कुछ भी तोड़ने आई थी, तो मैं भी आ गई थी मम्मी के साथ में। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे ना एक एक अमरूद के पेड़ है, बहुत बड़े से, बहुत ज़्यादा इसमें अमरूद आया हुआ था। तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ। गाँव में ना ये सब चीज़ें बहुत मिलती हैं और ना सच में इतना अच्छा लगता है ये सब देख करके। और जो गांव की चीज़ें होती है वो खाने वाली, तो ख़ास करके वो सबसे ज़्यादा अच्छी होती है। तो यहाँ पे ना इतने सारे थे इसमें अमरूद, हालांकि अभी छोटे-छोटे हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हुए। हो सकता है कि ये ना ये टाइम तक, जैसे छठ पूजा टाइम तक ना इसमें कुछ अमरूद ऐसे होते हैं जो पक जाते हैं और कुछ होता है कि कच्चे ही रहते हैं। तो इसका जो पेड़ है ना वो नीचे तक झुका हुआ है, जैसे हाथों से आप पकड़ेंगे ना तो आराम से पकड़ सकते हैं। ये मेरा नहीं है, मेरे चाचा ससुर हैं उनका है, तो साइड में ही है, मतलब दोनों का जो हम लोगों को का घर है ना वो दीवार एक दूसरे से अटैच है। तो बीच में ये जो है अमरूद पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा इसमें लगा हुआ था। अगले साल तो हम लोगों ने खाया नहीं था, अ, अगले साल से अगले साल मतलब कि 2022 में हम लोगों ने खाया था। और कुहू यहाँ पे तोड़ रही थी लेकिन इसे टूट नहीं पा रहा था क्योंकि अभी कच्चा है ना, तो इसकी जो ये होती है ना डंठल, वो भी मजबूत रहते हैं। कुहू के लिए तो अच्छा है, नीचे से ही तोड़ लेकिन कुहू। हम्म ये क्या है, क्या है ये?
अम को अमून।
अमरूद, अमरूद।
हाँ, इसे कुछ बनाना है।
इसे कुछ बनाना है?
हाँ,
इसे कुछ बनाना नहीं, ये खाने वाला है।
खाना है।
हम्म। और हस्बैंड इधर देख रहे थे, मतलब अपने गांव, मतलब अपना गांव, अपने आसपास का एरिया। ये बागीचा है, आम का बागीचा। बहुत सारे आम जो हैं गिर गए हैं, फिर भी अभी पाँच छः पेड़ हैं जो कि आम के हैं, तो वो खड़े होके देख रहे थे। होता है ना जब हम बचपन की यादें जो है वो ताज़ा हो जाती है जब हम अपने गांव को देखते हैं बहुत टाइम बाद, तो वो बार-बार देख के बोलते हैं कि यहाँ पे हम लोग खेलते थे, यहाँ पे झूला झूलते थे, ऐसे होता था, वैसे होता था। तो ये सब चीज़ें ना बहुत सुकून देती है मन को, मतलब जो है बचपन एक बार फिर से लौट आता है जब ये सब चीज़ें देखते हैं, याद आता है तो।
यहाँ पे तुरई इतनी ज़्यादा है ना मेरे घर में, मतलब मेरे मायके में भी और ससुराल में भी, तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा है कि सारे बूढ़े हो रहे हैं, मतलब ये पक जा रहे हैं, लेकिन खाने वाले लोग ना ये हो गए, उमट गए खा करके, अब ना बोर हो गए हैं, अब खाने का मन नहीं हो रहा। मम्मी भिंडी भी तोड़ने गई थी तो मन नहीं था उनका, बोल रही थी क्या रोज़ रोज़ एक ही चीज़ खाना है। फिर मम्मी ने बोला मसाले वाली भुजिया बनाने के लिए, तो मैं आ गई थी अब अपना काम में लगने के लिए, क्योंकि टाइम जो था वो साढ़े छः बज चुका था। और यहाँ पे कुहू थी, हस्बैंड बैठे हुए थे, तो हम लोगों का बात भी चल रहा था। हंसी आ रही थी मुझे किस लिए याद तो नहीं है, लेकिन बातें हो रही थी। और इधर में मैंने चाय बनाया था, तो चाय तो हम दोनों ने पी लिया था, मतलब मैंने और मेरे हस्बैंड जी ने। और मम्मी चाय नहीं पीती, बस पापा थे तो पापा के लिए चाय रखा हुआ था। पापा गए हुए थे बाहर, सुबह उठ के घूमने के लिए चले जाते हैं, तो उनके लिए चाय मैंने रखा था, तो गरम करके अभी मैं उनको चाय दे दूँगी। उसके बाद भुजिया छौंकूँगी और सुबह में मसाले वाली भुजिया और मैं पराठे देखूँगी, पराठे या रोटी बना दूँगी नाश्ते में। तो यहाँ पर चलिए अब मैं सबसे पहले भुजिया छौंक लेती हूँ। और मेरा अभी यहाँ पे किचन नहीं है, जैसे सीढ़ी जो होता है ना, सीढ़ी के पास में ही मम्मी ने नीचे के साइड जो जगह बचता है वहाँ पे स्लैब बना रखा था, वहाँ पे ही खाना वगैरह बनता था। लेकिन फिर क्या ना, वहाँ पे मम्मी ने सामान रख दिया है, मतलब जो कबाड़ होता है ना वो सारा कुछ निकाल करके रखा है, जिस वजह से अभी वहाँ पे जगह नहीं है, तो यहीं पे खाना बनता है। ये जो बेंच है जो आप लोग देख रहे हैं जिसमें सामान रखा हुआ है ऊपर में, तो ये वाला बेंच ना मैं जहाँ रेंट पे रहती थी ना तो वहाँ पे किचन में यूज करती थी, क्योंकि किचन में स्लैब नहीं था, तो मैं इसी पे दो बेंच भी रख करके और इसी पे खाना वगैरह, मतलब जो गैस मेरा था या फिर थो, थोड़े बहुत बर्तन होते थे वो सारा कुछ रखती थी। तो यहाँ पे जब मैंने डेरा खाली किया तो यहाँ जब आई तो मैं ये दोनों भी यहाँ लेकर आ गई। हस्बैंड मेरे पहले कोचिंग अपना कोचिंग क्लास चलाते थे, तो बहुत सारे बेंच थे, तो सारा तो बेच दिया था उन्होंने, लेकिन ये दो मैंने रखा था क्योंकि मुझे इसकी ज़रूरत थी। और यहाँ आ जाने के बाद भी इसका यूज़ हो ही रहा है। मैं जब आ गई हूँ ना अभी, तो अभी थोड़ा सा साफ़ सफाई करूँगी यहाँ की, क्योंकि थोड़ा गंदा लग रहा है मुझे और मुझे गंदा ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो फिर ना अभी खाना मतलब नाश्ता बना लेती हूँ। नाश्ता बनाने के बाद हॉल की सफाई करूँगी और जो ये बेंच है उसको भी अच्छे से मैं साफ़ करूँगी, बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है। यहाँ पर जीरा और सूखी लाल मिर्च डाल करके मैंने फ़ौरन डाल दिया है। इसको चटकने के बाद आलू डाल दूँगी और आज मैं सिलवट्टे वाले मसाले के साथ बनाऊँगी मसालेदार भुजिया। गांव में यही सब चीज़ें ना मिलती हैं जो कि एकदम मतलब होता है ना शुद्ध देसी और खाने में स्वादिष्ट, जो स्वाद इसका होता है वो सबसे अलग होता है। हम कितना भी मिक्सी में पीस के मसाला बना ले, लेकिन इसका जो स्वाद है वो अलग ही रहता है। मम्मी का भी मन था, पापा का भी मन था मसाले वाली, और मुझे भी तीखा तीखा खाने का मन हो रहा था, तो बस मैंने यहाँ पे भुजिया छौंक दिया है और फिर मैं मसाले पीसने में लगी हुई थी। तो यहाँ पे हस्बैंड मेरे बोले कि चलो तुमको दिखाते हैं कैसे तुम मसाले पीसती हो सिलवट्टे पे। तो यहाँ पे वो थोड़ा सा वीडियो कर लिए थे।
और सच में ना बहुत अच्छा लगता है ये सब चीज़ें करने में भी और देखने में भी। हालांकि यही चीज़ें रोज़ रोज़ करूँ ना तो बोर हो जाना है, लेकिन फिर भी अगर बीच बीच में मिले ये सब करने को तो बहुत सुकून मिलता है। ये डब्बे मैंने निकाल के रखे हैं जो मैंने अपना रूम साफ़ किया था ना, तो उसमें से निकाला है, सबको धोना है। आज इन सबको भी धोऊंगी। मम्मी यहाँ पे ले आई थी तोड़ करके, और जो लाई थी ना, ये था भिंडी था और खीरा था और ये था क्या बोलते हैं उसको, जो बोलते हैं ना हम लोग बोलते हैं उसको कचरी बोलते हैं, तो हमारे यहाँ इसको पेटा बोला जाता है। तो गाँव मतलब अभी मेरे यहाँ ससुराल में बहुत ज़्यादा हुआ है, मम्मी के पास, मेरी मम्मी मतलब मेरे मायके में थोड़ा भी नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे है तो मम्मी वही लेकर आई थी। अभी इसको काट के सुखाएंगी। तो खीरा देखिए, ये घर का खीरा इतना सारा निकला हुआ है, इतना भिंडी है और इतना सारा जो है कचरी निकला हुआ है। गांव में रहने से ना बहुत सारी चीज़ें जो है आप घर में ही अपना उगा सकते हैं। घर की चीज़ें होती भी है बहुत अच्छी, बिना खाद का, माने बिना किसी केमिकल का, बहुत अच्छा सा नेचर्स का अपना एक जो होता है वो आपको खाने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें देखिए कितनी सारी चीज़ें जो है मम्मी ने निकाल के लाया हुआ है। मसाले वाली भुजिया मेरी बन के यहाँ हो गई है तैयार। तो अब मैं रोटी बना लूँगी। ये जो कढ़ाई आप लोग देख रहे हो ना, बहुत बड़ी कढ़ाई है। मम्मी ना कोई भी चीज़ें लेती हैं तो मतलब फैमिली के हिसाब से लेती है। जैसे हमारे यहाँ तेरह चौदह परिवार है पूरा, लेकिन हम सभी लोग एक जगह रहते नहीं हैं। लेकिन उनका कहना रहता है कि जब हम एक जगह होंगे तो बड़ा बर्तन चाहिए, इसीलिए इतना बड़ा बर्तन रखती हैं। छोटा वाला कढ़ाई है, मम्मी पापा रहते हैं तो उसमें बनता है, लेकिन अभी मैं आई थी तो मैंने बड़ा वाला में ही बनाया। और खीरा काट के मैंने दे दिया है कुहू को और हस्बैंड जी को, दोनों को खाने के लिए। घर का खीरा है तो बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। नमक थोड़ा सा ऊपर से मैंने डाल दिया है। उसके बाद इधर मैं बनाने लगी हूँ रोटी। सुबह में हमारे यहाँ ना बस नहाना नहीं होता, ब्रश करके आप किचन में आ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको नहाने की ज़रूरत है। मैंने ब्रश कर लिया था बस, और उसके बाद मैं इधर किचन में लग गई थी नाश्ता बनाने के लिए। ये तवा जो आप लोग देख रहे हैं ना, ये तवा भी बहुत ज़्यादा भारी है। आप लोगों ने मुझे देखा होगा गैस पे रोटी फुलाते हुए, लेकिन यहाँ पे मेरी हिम्मत नहीं हो रही, क्योंकि बैठ के बना कर मतलब खाना जो है बैठ कर बनाने की तो आदत है नहीं, और ऊपर से इतना भारी जो है ये तवा उठाना पड़ेगा। तो मैं ना हाथों से ही फुला रही थी रोटी, ये क्या बोलते हैं, तवा पे ही फुला रही थी। बहुत अच्छे से फूल भी जा रहा था। लेकिन गैस वाला रोटी क्या होता है ना, आप थोड़े टाइम बाद भी खाओ ना तो मुलायम रहता है, लेकिन अगर आप ये तवा वाला जो रोटी होता है उसको अगर थोड़े टाइम बाद खाओगे तो थोड़ा थोड़ा ना हार्ड लगता है। नाश्ता बनाने के बाद मैं आ गई थी, ये मेरा तोता है, आप लोग देख लीजिए, मैं इसको आनी थी देने के लिए इसका खाना।
कटोरी कटोरी कटोरी। ओए हाँ दे रहे। कटोरी कटोरी कटोरी।
नहा लिया है ये, तो इसको खाना देना ज़रूरी है क्योंकि आवाज़ लगा रहा था।
कैसे दिए यार? ले खींच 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 लो। कहाँ? नहीं धूप कहाँ है अभी?
खाए दे।
इसको दे रहे हैं इसका खाना, देखो ना।
हाँ यही खाना है।
ये खा रहा है।
बहुत सारे खाना दे मम्मी।
हाँ बहुत सारे खाना।
अरे वो ही मम्मी को ऐसे खाए।
खाओ खाओ।
वो ऐसे खाए। मम्मी को ऐसे ये पत्ता खाए यही खाए।
तो हाँ हाँ।
मम्मी ये
लो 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 लो। हाँ लो दे रहे हैं।
सिर्फ ये खाए।
हम्म।
बस ये खाए।
नहीं बेटा नहीं खाएगा। देखो यहाँ कैसे खा रहा है ना।
और अब मैं यहाँ लग गई हूँ अपना साफ़ सफाई में। तो सारा यहाँ का जो भी था सामान ये सब मैंने इधर साइड में टेबल पे रख दिया है। जो भी आ, मतलब खाना सुबह का जो नाश्ता बनाया था ना, बचा वचा जो था, चावल मैंने बना लिया है। अब ना सिर्फ दाल बनाना बाकी है, तो वो मैं बनाऊंगी ये सारा साफ़ करने के बाद में। टाइम जो है अभी नौ बज रहा है और नाश्ता जो है सुबह सात बजे तक तो बन चुका था। आठ साढ़े आठ बजे तक नाश्ता जो है मैंने और हस्बैंड ने कर लिया था। उसके बाद मम्मी पूजा वूजा करके दस बजे तक उनका नाश्ता जो है होता है तो वो करेंगी और पापा भी नाश्ता कर चुके हैं। तो मैंने सोचा चलो ज़्यादा लेट नहीं करती हूँ, लगती हूँ साफ़ सफाई में, क्योंकि थोड़ा टाइम तो इसमें भी लग ही जाता है। और आज मुझे निकलना है, मतलब मैं मेरे हस्बैंड दोनों निकलेंगे गांव घूमने के लिए। तो ये वाला जो बेंच है देखने में ना बस ना लग नहीं रहा था, बस काला काला नज़र आ रहा था, लेकिन मैंने इसके ऊपर देखिए सर्फ डाल के और ब्रश से रगड़ना जो शुरू करा और आप लोग देखिए कितना गंदा निकल रहा है। देखिए आप लोग खुद देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा गंदगी है। मुझे ना ये सब चीज़ें बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं जहाँ भी रहूँ, क्यों ना मैं दो ही दिन चार ही दिन के लिए रहूँ, मैं साफ़ ही में ही रहना पसंद करती हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है साफ़ सफाई करना। तो हस्बैंड बोल भी रहे थे कि दो दिन के लिए आई हो तुम, यही सब करते रहो, तबीयत ख़राब हो जाएगा, तो फिर ना अभी छठ पूजा है, दशहरा है, तो फिर ना करना कैसे करोगी। तो फिर मैंने कहा कि अरे करना तो मुझे ही है, और जितना ही दिन रहूँ, दो दिन रहूँ, चार दिन रहूँ, घर है तो साफ़ रखना भी ज़रूरी है। तो इसीलिए मैंने साफ़ कर दिया और कितना अच्छा हो गया है साफ़, देख लीजिए। एकदम ना पता नहीं चल रहा था कि ये लकड़ी भी है। सारा पानी जो उसका मैंने धोया ना इस वाले रूम में आ जाता है, क्योंकि इसमें भी प्लास्टर नहीं हुआ है, तो इधर में आ जाता है ना। यहाँ पे कुहू जो है लगी हुई थी खेलने में, पानी में पूरा छपक छपक पैर डाल करके। बच्चों का यही होता है ना, चाहे बचपना जैसा भी हो, कहीं पे भी हो, वहाँ तो ये सब चीज़ें मिलती नहीं। इसने ये सब चीज़ें देखा भी नहीं है, लेकिन अपने से खुद से हो जाता है, वो सारे चीज़ आ जाते हैं बच्चों में। तो बहुत मतलब खेलने के बाद थक गई, उसके बाद इधर मेरे साथ लग गई थी काम करने के लिए, और मैंने भी छोड़ दिया था कि चलो कुछ ही दिन के बात है, हमेशा तो इसको ये सब चीज़ें मिलती नहीं हैं।
फिर मैं लग गई थी, मैंने साफ़ करके जो जो भी मतलब डब्बे वगैरह थे उस उस तरफ़ के मैंने रख दिया है और अब मैं इस हॉल को धो दूँगी। मैंने अपना रूम तो कल ही साफ़ कर लिया था, बाकी मम्मी दोनों रूम में पोछा भी लगा दी थी। आ, कल मतलब लगाई थी, आज अभी मैं पोछा लगाऊँगी, लेकिन उससे पहले मैं इस हॉल को साफ़ कर ले रही हूँ ताकि ये सूख जाए, क्योंकि अभी पापा भी नहीं हैं, मम्मी भी जो है नहा रही हैं, तो जल्दी से सूख जाएगा। धोने के बाद थोड़ा तो टाइम लगता है ना सूखने में, और रूम तो मैं पोंछ लूँगी, रूम को सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसीलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं हॉल को ही साफ़ करती हूँ। तो आज तो मैं पानी से साफ़ कर ले रही हूँ, देखती हूँ कल या परसों थोड़ा सा सर्फ डाल के अच्छे से साफ़ करूँगी, क्योंकि ना अजीब सा काला काला सा नज़र आ रहा है। एक ही साल हुए हैं अभी, एक या डेढ़ साल हो रहा है प्लास्टर कराए अच्छे से, लेकिन पता नहीं इसका कलर जो है इतना ख़राब हो गया है ना, मतलब कैसे ही मिस्त्री ने कर दिया पता नहीं, बहुत अजीब सा मतलब गुस्सा भी आ रहा है कि इतना पैसा लगता है और अच्छे से काम नहीं करे लोग तो कितना ज़्यादा मेहनत जो है वो तो जाएगा ही जाएगा, पैसे भी बर्बाद होता है और घर भी देखने में ख़राब लगता है। यहाँ पे मैं पानी भर भर के ला रही थी और कुहू मुझे बोल रही थी मम्मा दो मैं उठा के दूँगी, तो बीच बीच में वो भी पानी मुझे देते जा रही थी, थोड़ी हेल्प हो जा रही थी कुहू से। और कमर ना फटने लग रही थी क्योंकि आदत नहीं है ना इस तरह से काम करने की, करती हूँ तो तो आराम से ही करती हूँ मैं, और मेरे पास कितना काम रहता है वहाँ पे आप लोगों ने देखा ही है। तो मैं थोड़ी थोड़ी देर में ना खड़ी भी हो जा रही थी। और ये जो आप देख रहे हो ना टेडी रखा हुआ है जो ये खटिया पर, हम लोग इसको खटिया बोलते हैं, मेरे घर में एक है यहाँ पे। तो इसको कुहू ने देखा रूम में रखा हुआ था, ये मेरी छोटी देवरानी का है, तो रूम में रखा हुआ था, तो उसने उठा के लिए तो लाया यहाँ पे, लेकिन उसके साथ खेली नहीं, कह रही है मम्मा मेरा नहीं है ये, मैं नहीं खेलूँगी। मतलब इसमें एक चीज़ अच्छी है कि दूसरों की चीज़ों को ना छूती नहीं है, ये नहीं है कि हाँ ये खिलौना है तो मैं रखूँगी मुझे चाहिए, ऐसा नहीं है इसमें। मुझे ये सब चीज़ें इसकी ना बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैंने साफ़ कर लिया, दोनों रूमों में लगाऊंगी अब मैं अच्छे से पोछा। उसके बाद ये जो है इसको भी धोऊंगी सारे डब्बों को और फिर मैं नहाऊंगी। ये सब करने के बाद अभी मुझे दाल भी बनाना है। आगे का जो भी वीडियो है मैं अगले ब्लॉग में शेयर करूंगी आप सभी के साथ, क्योंकि ये जो ब्लॉग है ना बहुत बड़ा हो जाएगा। आज का ब्लॉग यहीं तक रहने देते हैं। उम्मीद करती हूँ ब्लॉग आज का आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिए। Bye bye, take care.